कहता है म्युनिसिपल वैल्यू ऑफ हाउस, मैं सिंपल सिंपल वर्ड में लिख देता हूं, MV 90,000 and FR fair rent 140, SR 120। House property let out 12,000 रुपये महीने के हिसाब से और वेकेंट 1 मंथ, एक महीने के लिए खाली था। तो अगर मैं यहाँ पे एक्सपेक्टेड रेंट निकालूं तो एक्सपेक्टेड रेंट आएगा 1,20,000 और एक्चुअल रेंट निकालूं तो आएगा हमारा 12,000 इंटू में 12, जो कि कितना बनता है 144। तो क्या हम इस वैकेंसी को, कहता है कि वेकेंट फॉर 1 मंथ, क्या हम वैकेंसी माइनस कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि सरकार के रूल से तो हम ज्यादा ही किराया बता रहे हैं सर को। तो माइनस कर दो वैकेंसी, और वैकेंसी कितना होगा 12,000, तो बचा कितना 132। मैं रफली आइडिया दे रहा हूं। अब इन दोनों में से जो हायर होगा वो बनेगा क्या, जीएवी, कितना 132 माइनस क्या करेंगे एमटी, that is कितना है हमारा 40,000, तो कितने बचे 90, ये बन गया हमारा 92, 2 बचेगा 8 बचेगा 2। आपके बुक में भी आंसर होगा इसका।
आपने लास्ट में कहा जो भी हायर होगा उसको लेंगे, लेकिन लोअर होगा तो भी नहीं लेंगे।
मैंने तो कैसे बोल रहे हो लोअर?
एक लाख बत्तीस, एक लाख।
हाँ, अगर ये मान लो 1,18,000 होता तब भी मैं एक अठारह ही लेता। लोअर या हायर डिपेंड्स ऑन सिचुएशन। 92 सामर्थ ने निकाल दिया। चलिए इस क्वेश्चन में भी शायद वैकेंसी था, इसमें वैकेंसी नहीं था, सेल्फ ऑक्यूपाइड था। कहता है क्वेश्चन में एमवी 1 lakh and fair rent 120। अब कहता है सेल्फ ऑक्यूपाइड 1/4/2022 से लेके 31/7/2022 तक। सेल्फ ऑक्यूपाइड की अगर हम बात करें तो कितने महीने तक सेल्फ ऑक्यूपाइड हो गया ये? अप्रैल, मई, जून, जुलाई, 4 महीने।
विद इफेक्ट एक आठ से, यानी सातवें महीने के आठ से नौ हजार के let out पे था, तो let out हो गया हमारा एक आठ से, तो यानी ये अगर काउंट करेंगे तो आठ महीने होगा, सिंपल सी बात है। Annual value of house property assessment year 2024-25 if the municipal tax paid during the year 20,000। तो सर यहाँ पे अगर मैं एक्सपेक्टेड रेंट निकालूं तो एक्सपेक्टेड रेंट क्या निकलेगा सर? एक्सपेक्टेड रेंट निकलेगा हमारा एक लाख, क्योंकि स्टैंडर्ड रेंट तो है ही नहीं। इसके बाद एक्चुअल रेंट की हम बात करें तो ये आ जाएगा हमारा कितने, नौ हजार इंटू में बारह, तो एक सौ आठ, दोनों में से क्या जाएगा हायर, तो यहाँ पे जीएवी आ जाएगा that is एक लाख बीस हजार माइनस कर देंगे एम टी ट्वेंटी थाउजेंड और एन ए वी आ जाएगा हमारा एक लाख। आंसर आप सभी ने बुक ले लिया है, आंसर चेक करते जाइएगा बुक से। अब बच्चों के माइंड में आएगा सर ये आठ महीने का किराया लेना चाहिए था, आप तो बारह का ले रहे हो। जब आप सेल्फ ऑक्यूपाइड के केस में जाओगे ना पार्टली वाले में, तो बारह से ही मल्टीप्लाई करना है, उसमें आपको देखना ही नहीं है कि चार महीने आठ महीने मिले नहीं। सरकार कहती है भैया पूरे से मल्टीप्लाई करो। मैं एक बार चेक कर लेता हूँ, शायद पिछले एग्जाम्पल में मैंने क्या करा है। When property let out partly self occupied on the basis of time, the property let out two month. ओहो यहाँ गड़बड़ कर दिया था, इसको बारह से ही करो। किससे? ये गड़बड़ हो गया था पहले जो कराया था। तो सोलह इंटू बारह कितने होंगे? वन नाइन्टी टू। ये वन नाइन्टी टू आएगा, फिर कंपैरिजन चलेगा। ठीक है, बारह से ही मल्टीप्लाई करना है आपको। अल्टीमेटली आंसर वही बनना था, लेकिन उसको बारह से मल्टीप्लाई करना। आंसर चेक करिए। ठीक है, चलिए अभी आ, ये वाला करा था, दूसरा करा था कोई, ये दूसरा क्वेश्चन है। टेक इलस्ट्रेशन 5.5 एनुअल वैल्यू, पता नहीं। R has a property in Delhi, municipal value MV दे दिया, MV is 1 lakh and FR, FR is 120।
अगेन उतने महीने का है, रेंट कितना है हमारा 9000, तो एक्सपेक्टेड रेंट क्या आएगा? ये तो सेम ही क्वेश्चन हो गया ना, ये अलग है, सेम ही क्वेश्चन है ना, एक चार से एक सात, क्या अलग है? स्टैंडर्ड रेंट है इसमें। अच्छा बोला गया ऊपर से एक आठ मान लो, स्टैंडर्ड रेंट 8000, तो एक्सपेक्टेड रेंट अब ऐसे सिचुएशन में कितना बनेगा? ये भी पूरे 12 महीने का काउंट करोगे तो बारह एक सौ आठ ही बनेगा। कितने बने? 108। अब यहाँ पे हमारा और सरकार का क्या है, तो if self occupied ये हो गया, ये हो गया, ये house property, तो आप बताओ जीएवी क्या आएगा, बताइए। अब दोनों क्या हो गया, सेम हो गया, तो अब जीएवी क्या आ जाएगा, माइनस एम टी करिए, आंसर is same. हालाँकि इस छोटे-छोटे बस एग्जाम्पल थे, पहले कराए गए थे, बताए गए थे, उसके हिसाब से था। कहता है म्युनिसिपल वैल्यू और फेयर रेंट तो इन दोनों में से हायर होगा, एंड एक्चुअल रेंट कहता है इक्कीस हजार रुपये, म्युनिसिपल टैक्स पेड बीस हजार रुपये, the tenant vacated property इकतीस दस को खाली कर गया, there after property let out पच्चीस हजार, उसके बाद भैया मैंने इस मकान को पच्चीस हजार किराए पे दिया। Are could not realise rent सितंबर और अक्टूबर दो महीने का हमें रेंट मिला ही नहीं, due to death of earlier tenant. तो आप क्या मानोगे, हमने फोर चारों रूल कंप्लीट कर दिए हैं। Compute annual value of property assessment year 24-25, what will be your answer if unrealised rent for 1 month instead of 2 month, मतलब अगर एक महीने का रहे तो सबसे पहले यहाँ पे क्या लोगे आप, एमवी, एमवी कितना है हमारा, इसको कंपेयर करेंगे एफआर कितने हो गए, फिर हम स्टैंडर्ड रेंट तो है नहीं हमारे पास, तो एक्सपेक्टेड रेंट क्या आएगा? दो चालीस। क्या आएगा? दो चालीस। आगे इसको कंपेयर करेंगे एक्चुअल रेंट से। एक्चुअल रेंट कितना बनेगा हमारा? बारह महीने का पहले कैलकुलेट करो तब देखेंगे। इसने कहा कि भैया इक्कीस हजार कितने महीने तक? दस। तो कौन कौन सा मंथ हो गया? अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, यानी छः और एक सात महीने तक। सात महीने तक किराया लिया इक्कीस हजार और बाकी के पाँच महीने किराए लिए पच्चीस हजार। तो बताइए सात महीने का क्या बनता है? समझे बात? इक्कीस हजार इंटू में सात, वन फोर्टी सेवन और पच्चीस हजार इंटू में पाँच, एक पच्चीस, टोटल बन गए दो बहत्तर। आ जाइए, एक्चुअल रेंट क्या हो गया हमारा? टू सेवेंटी टू। अब क्योंकि rule number four unrealised rent हम सेटिस्फाई कर चुके हैं, तो माइनस कर दे कितने महीने का किराया? दो महीने का। तो दो महीने का किराया क्या होगा? बयालीस हजार। तो माइनस बयालीस हजार, ये आ गया दो लाख तीस हजार। अब जीएवी क्या बनेगा? दो लाख तीस हजार। और एमटी दे रखा है क्वेश्चन में, क्या एमटी क्वेश्चन में है?
हाँ बीस हज़ार।
बीस हजार माइनस कर देंगे लास्ट में। अगर ये एक महीने का होता तो यहाँ पे हम सिर्फ इक्कीस हजार माइनस करते, अगर एक महीने का होता दो बहत्तर माइनस इक्कीस हजार तो बनता दो लाख इक्यावन हजार। उसमें से माइनस क्या कर देते हैं? एमटी। देखिए टू थर्टी, ठीक है। किसी को डाउट? बाकी का प्रोसेस तो बस सिंपल है, मैंने बता दिया, वो तो आप कर ही लेंगे। मुझे कराने मेन जो बड़े इलस्ट्रेशन है जिसमें आ, सब कुछ आ जाए वो पूरे पूरे कराऊँगा मैं। इसके बाद हमने आ, सीखा ये सारे टैक्स वैक्स का।
अब मैंने होमवर्क में दिया था थोड़ा जो सब कुछ मिक्स होके आए, दिस क्वेश्चन, इसको करके दिखाइए जिसने कर लिया था या नहीं करा था, जो भी था इसको करके दिखाइए। देखिए यहाँ पे period of occupation on residence के लिए भी दो महीने है, एक्चुअल रेंट टेन मंथ के लिए इंटरेस्ट भी दे रखा है, म्युनिसिपल टैक्स भी है, स्टैंडर्ड रेंट भी है, म्युनिसिपल वैल्यू भी है। इसे करके दिखाइए, करिए फटाफट। Zoya N A V two to ten, यहाँ पे म्युनिसिपल वैल्यू तीन लाख, स्टैंडर्ड रेंट तीन लाख बारह हजार। तो यहाँ पे सिंपल सी बात है, एक्सपेक्टेड रेंट क्या मानोगे आप, which ever is lower ही जाएगा तीन लाख। अब हम निकालेंगे एक्चुअल रेंट, तो ये कह रहा है पैंतीस हजार, पहले बारह से मल्टीप्लाई करो तो कितना बनता है चार लाख। तो अब चार लाख बीस है तो अब इसके हिसाब से चलेंगे। अब इसके हिसाब से जब चलोगे तो जितने महीने तक आपको रेंट मिला है वो लेना होगा, क्योंकि इससे ज्यादा हो गया तो फिर आप अपने हिसाब से चल लो। अब मल्टीप्लाई टेन कर दो आप, यानी तीन लाख पचास हजार, और जीएवी अब आ जाएगा हमारा थ्री फिफ्टी, इसमें से माइनस कर देंगे क्या एम टी, एम टी क्या है हमारा क्वेश्चन में गिवन है पचास हजार, तो बचे कितने तीन लाख। ये आ गया N A V, N A V के बाद क्या माइनस करेंगे ट्वेंटी फोर ए एक बीस माइनस कर दो ट्वेंटी फोर बी, और ट्वेंटी फोर बी इंटरेस्ट बोरोइंग पे दे रखा है हमें एक लाख साठ हजार, तो कितने हो गए दो अस्सी, तो बस बीस हजार रुपये बचा हमारा, बीस ही बचेगा ना। अच्छा एक बीस मैंने चालीस निकाल दिया, ये नब्बे आएगा, तो तीस हजार और जुड़ जाएगा तो पचास हजार। ठीक है, चलिए इसके अंदर भी सेम ही क्वेश्चन है लगभग, तो ये मैं आपको दे, सेम ही है क्या, सेम रिपीट ही हो गया ये है, दस और ग्यारह सेम ही है, कुछ तो चेंज होगा। हाँ
Standard rent not
not applicable मतलब ये है ही नहीं, तो ये होमवर्क में रहेगा तब भी आंसर तो सेम ही आना है। <clears throat> चलिए अब तीन प्रॉपर्टी हैं, इसको कैसे सॉल्व करेंगे सर? ऐसे तीन कॉलम बना के। म्युनिसिपल वैल्यू कितने कितने हैं? एक डेढ़ दो, एक लाख। <clears throat> फेयर रेंट क्या क्या है? 1.4, 1.8, 2 पॉइंट। एसआर क्या क्या है? 1.2, 2 लाख, और यहाँ है ही नहीं, तो यहाँ एक्सपेक्टेड रेंट तो आ जाएगा ना, क्या आ जाएगा हमारा 1 पॉइंट, और यहाँ क्या आ जाएगा हमारा 1 पॉइंट, और यहाँ क्या आ जाएगा हमारा 2 पॉइंट। कहता है पीरियड ऑफ वैकेंसी, यहाँ वैकेंसी है ही नहीं, तो वैकेंसी नहीं है तो एक्चुअल रेंट। कहता है म्युनिसिपल वैल्यू 20%, कहता है एक्चुअल रेंट है 12,000, तो 12,000 के हिसाब से देखा जाए वैकेंसी नहीं है तो 1 लाख। अब यहाँ पे आ जाएगा सीधा जीएवी, इसमें से माइनस करोगे क्या, एमटी 20%, 20% यानी तो ये आ गया एनएवी, फिर माइनस करोगे 24 और फिर माइनस करोगे 24। अब 24A और 24B के लिए क्या कहता है, compute income under the head of house property, तो निकालना पड़ेगा, मैं एक बार में निकाल लूंगा। अभी यहां पे आ जाते हैं दूसरे में, 17,500 का रेंट है, यहाँ एक महीने की वैकेंसी है, तो 17,500 अगर हो तो हम अगर यहाँ कैलकुलेशन करें भैया 17,500 इंटू में अगर मैं 12 करूं तो सरकार से ज़्यादा बता रहा हूं या कम बता रहा हूं? सत्रह पाँच सौ इंटू बारह, दो दस, तो भैया सरकार का एक्सपेक्टेड तो यही है, तो मैं दो दस बता रहा हूं, तो अब वैकेंसी क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो मैं वैकेंसी माइनस करने के बजाय मैं ऐसे भी कर सकता हूं, सीधा 17,500 को मैं 11 से ही इंटू कर दूं तो 192, और ये आ जाएगा 192, और यहाँ पे कितने हैं 40,000, तो 152। समझे इसको। अगले पॉइंट में कहता है कि भैया 21,000 है, तो 21,000 इंटू में अगर हम 12 करें तो ये बन रहा है 2,52,000। तो भैया सरकार से बेहतर अभी भी चल रहे हैं। कितने महीने की वैकेंसी है यहाँ पे? 6, तो आप 6 महीने का ही लेंगे, 21,000 इंटू छः, एक लाख छब्बीस। अब बताओ क्या आएगा, हायर आएगा या लोअर आएगा? एक छब्बीस। और म्युनिसिपल टैक्स अरे मैंने गलत ले लिया क्या? कहता है municipal tax for the year और municipal tax paid during the year, तो हमें तो पेड वाला लेना है ना, तो पेड कितना है इसमें? बीस, ये तो ठीक था। इसमें कितने पेड है और उसमें कितना पेड है? ये गड़बड़ हो गया थोड़ा। One ninety two five hundred minus अस्सी हज़ार इंटू थर्टी परसेंट। इंटरेस्ट भी है बोरोइंग का? नहीं है? Seventy eight seven five zero, सैंतीस दो सौ, छियासी आठ सौ, यहाँ पे क्या आ जाएगा? माइनस तीस, नाइन्टी सिक्स, थर्टी परसेंट, सड़सठ दो सौ। कई बार बच्चों को ये खटकता है कि सर कि इन दोनों में से हायर क्यों नहीं लिया। वही चीज मैं आपको लॉजिक समझा रहा था कि क्यों नहीं लिया गया हायर।